नमस्कार दोस्तों मैं हूँ बिजेश सिंग और आप देख रहें लाइव उत्तर प्रदेश आयोध्य विवाद पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है इस फैसले में विवादित जमीन राम जनगूमी नयास को देने का फैसला किया गया है साथी सुप्रीम कोर्ट ने मुस्लिम पक्ष को आयोध्या में ही पांच एकर जमीर देने का फैसला किया है इस एतिहासिक फैसले को लेकर पूरे देश और खास तोर पर उत्तर प्रदेश में सुरक्षा व्यवस्ता चाक चौबन कर दी गई है राज्य और केंद प्रशाशित पर रहने को कहा गया है देखिया हमारी खास सिपोर्ट आयोध्या पर पांच जजों ने सरसम्मती से फैसला दे दिया है फैसला पड़ते हुए cji ने कहा कि मंदिर और मस्जिद में 400 साल का अंतर है फैसला पड़ते हुए cji ने कहा कि निर्मोही अखाड़े और सुन्नी वक रंजन गोगोई ने कहा कि हिंदू गुंबत के नीचे ही रामलला का जर्मस्थान मानते हैं मुस्लिम उसे इबादत की जगह मानते हैं दावो पर कोई फैसला नहीं दिया जाता लेकिन हिंदू मानते हैं कि गुंबत के नीचे ही रामलला का जर्मस्थान है विवादिस थल पर हमेशा से पूजा होती आई हिंदू वहां सीता की रसोई भी मानते हैं सुप्रीम कोट के प्रधान नयादीश ने कहा कि लोग विवादिस तल के अंदूनी हिस्से को ही राम जन्भूमी मानते हैं अंदूनी हिस्से में हमेशा से पूजा होती थी उन्होंने आगे कहा कि इ मुस्लिम मस्जिद में नमाज अदा करते थे मुस्लिमों ने मस्जिद को कभी नहीं छोड़ा रंजन गोगोई ने फैसला पढ़ते हुए कहा कि आयोध्या के विवादी स्थल के बाहरी चेत्र पर हिंदू का दावत साबित होता है 1856 से पहले मुस्लिमों का गुंबत पर दावत साबित नहीं होता खुदाई में मिला धाचा गैर इसलामिक था लेकिन मंदिर तोकर मस्जिद बराने के प्रमान नहीं ऐसी खबरों के लिए बने रही हमारे साथ और देखते रही है लाइव उत्तर पर